नमस्कार आप देख रहे हैं प्रैमिस 24 मैं हूँ वैशाली खबर है गोंडा से जहां राशो दली पुत्रबशीर निवासी गोसियाना केशोपुर पहाडवा कारूप है कि उसकी बहन सहाना के साथ 27 दिसंबर को लगभग 6 बजे उसी के गाउं के निवासी कालिया नाम की वक्ती ने घर में जबरन गुसकर बलादकार करने की कोशिश की जब पीडिता ने शोर मचाय तो आरोपी कालिया अवैत कटे से फायर करने लगा लेकिन फायर मिस हो गया शोर सुनकर आसपास के लोग और परिजन भी मौके पर पहुँचे तो देखा कि उसने बहन को जान से मारने के लिए चाकू से सिर पर वार किया बचाव को आये सहाना की पिता और भाई पर जानलेवा वार किया गया जिससे दोनों बेहोश होकर गिर गया जिनका इलाज जलास पताल गोंडा में चल रहा है वहीं पीडिता का आरोप है कि जेब में रखे 2000 रुपे और जरूरी कागजाद भी वो छीन कर भाग गया इस घटना से पहले भी कालिया 21 जुलाई 2019 को पीडिता की बहन नसीमा के साथ गलत संबंद बनाने की नियत से कपड़े फार चुका है और शिकायत ना करने की धमकी दे चुका है फिर भी पीडिता के परिवार ने इसकी शिकायत समंदित थाने मी की लेगे पोलिस जवारा आरोपियों के उपर ठीक से कारवाई ना किये जाने से आरोपियों का मन बढ़ा हुआ है पोलिस के इस रवाये से सवाल उड़ता है कि क्या पीडिता के परिवार को न्याय मिल पाएगा आपको चोड़ लगी हमको जिमीन हला हुआ तो हम घर पे नहीं थे दुखान पर से गया है सब लोग लग्यानिस लड़की को बाज़े रहें जोसी में हमको भी मानने लगे इसे मारे हैं आपको छूरी चक्कू से कौन पूर मारा है कालिया रहें कोके रहें जन्ना रहें फ़र पाइपकर राशीद सरफित प्रेफित धर क्या नाम है किस गाउव करेंगे वाले हो तक आएसे चोड़ लगी उसके बाद नमी मिस हो गया धध्य कुंधे से मुझे मार दिया है यह कुंधे से मारा थो है क्यो यहां इससे पहले भी विवाद हुआ था इससे सिकायत आपने किया था यहां ने सिकायत किया था आपने थाने पर अच्छाने से उसके बाद सीयों के पास रिपोर्ट गई है कर उसको अप्लिकेशन भी दिया उसके बाद में अभी कोई कारवाई नहीं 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 लिखा गया लेकिन अभी किसी को पकड़ा तक नहीं है और कोई वहां पेपर पेशायमन किये थे आप यह ने साधे पेपर पर दसकत किया था यह और उसमें क्या थान प्रभाई ने चाहिए प्रकवास महजूद थे जिसमें वह नहीं थे अच्छा कौन था वहां पर वहां पर कोई एक सिपाई था अवह हम गाट थे अच्छा यह बैठी है जो आपके कौन है यह लड़की है आप इनकी पत्नी है यह चोटी लड़की है पारमिस 24 के लिए गोंडा से देवी पाटन मंदल ब्यूरो प्रदीप कुमार की रेपोर्ट